मेरी देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरी देश की धरती।
सो दोस्तों Part-1 के अंदर हमने इस गुमटे का जो फुट एरिया उसका कंप्लीट वायरिंग किया था और कुछ कंसील लाइटों को भी हमने इंस्टॉल किया था, लेकिन बाहर की दो लाइट रह गई थी क्योंकि उस टाइम प्लास्टर नहीं हुआ था, इस वजह से हमने नहीं लगाया था। तो यहाँ पर हमने सभी लाइटों को इंस्टॉल कर दिया है और इन लाइटों के जो पॉइंट निकल के आ रहे हैं ये सभी हमारे यहाँ पर इस बार मॉड्यूल जो हमारा सीट है बार मॉड्यूल का, इसमें मैंने इनको सेट कर दिया। ये ग्रीन कलर के वायर हमारे सभी किस चीज़ के हैं, लाइटों के पॉइंट के हैं, ठीक है। और ये हमारे चार वायर हैं जिस जिनको मैंने हाथ में ले रखा है। ये न्यूट्रल फेज inverter के वायर हैं, उसमें एक अर्थिंग का भी है। और ये वायर हमारे नीचे से निकल के आ रहे हैं, नीचे से होकर के यहाँ पर लेफ्ट साइड की तरफ जा रहे हैं। ये मैंने आपको Part-1 के अंदर भी बताया था, अगर आपने Part-1 नहीं देखा है तो जरूर जाकर देखें। Part-1 का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे नीचे से होकर के सीधा स्विच बोर्ड तक जा रहे हैं। और ये जो हमारे ऊपर वाले वायर हैं ये कहाँ से होकर के आ रहे हैं, क्योंकि इनको आप समझ लें, अगर आप इन वायरों को नहीं समझोगे तो आपको वायरिंग भी समझ में नहीं आएगी इस स्विच बोर्ड की, ठीक है। तो इसमें जो हमारा पीले कलर का वायर है ये हमारा पॉइंट का वायर है। पॉइंट से मतलब किसी चीज़ का हो सकता है, कंसील लाइट का हो सकता है या फिर किसी चीज़ का, मैं आपको बाद में बताऊंगा किस चीज़ का पॉइंट का वायर है। और बाकी इसके अलावा जो हमारे तीन वायर बचते हैं न्यूट्रल फेज inverter के, जिनमें हमारा ढाई ढाई एम एम के न्यूट्रल फेज का है और एक हमारा inverter का है जिसमें हमने एक एम एम का लिया है। तो ये हमारे तीन वायर कहाँ से होकर के आ रहे हैं, Mcb Box से होकर के आ रहे हैं, ठीक है। ये ऊपर की तरफ जा रहे हैं जीने की तरफ। तो मैं यहाँ पर आपको चलता हूँ, जीने पर चढ़ता हूँ और आपको दिखाता हूँ इन वायरों को हमने कहाँ पर पहुँचाया है, ठीक है। तो अब मैं चलता हूँ, आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा यहाँ पर जंक्शन बॉक्स लगा हुआ है। यहाँ से होकर के हमारे ये जो तीन वायर है न्यूट्रल फेज inverter के वो सीधा Mcb Box तक जा रहे हैं। और ये हमारा पीले कलर का वायर है, ये हमारा पॉइंट का है, इसको मैं आपको बता दूंगा किस चीज़ का पॉइंट का है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किया था, जो हमारा दूसरा मिस्त्री था उसने यहाँ पर कुछ इस तरीके से जो स्टेप लाइट लगाते हैं उस हिसाब से लगाते हैं, तो थोड़ा यहाँ पर डिस्टर्ब कर दिया था, कहने मतलब गलत तरीके से किया था। तो यहाँ पर ग्राहक ने बोल दिया है इनको दोबारा से सेटअप करवाएगा। तो इस चीज़ का मैंने यहाँ पर ये जो पीले कलर का वायर था उस चीज़ का ये पॉइंट मैंने दिया था, ठीक ठीक है। लेकिन ग्राहक ने मना कर दिया, इस वजह से मैंने इसको सेटअप नहीं किया है, ठीक है। तो यहाँ पर Mcb Box आ चुका है। यहाँ पर ये जो मैंने हाथ में ले रखे हैं वायर, ये हमारे एक सर्किट के वायर हैं न्यूट्रल फेज inverter के, और ये हमारा दूसरा सर्किट है न्यूट्रल फेज inverter का है। और एक सर्किट में हमारा एक वायर अर्थिंग का है, ठीक है, जो मैंने फर्स्ट वाली सर्किट बताई थी आपको, ठीक है। बाकी मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर किस तरीके से हमने सर्किट को सेटअप किया है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा लेफ्ट साइड वाला जो पोर्शन है उसका हमने एक सर्किट बनाया है और राइट साइड वाला एक जो पोर्शन है उसका हमने एक अलग सर्किट बनाया है, ठीक है। तो अब मैं आपको चलता हूँ Mcb Box पर, बताता हूँ किस तरीके से हमारी कितनी सर्किट निकल के आई है। ये देख सकते हैं ये हमारी एक सर्किट है जिसको मैंने हाथ में ले रखा है और ये हमारी दूसरी सर्किट है, कहने मतलब यहाँ पर हमारी दो सर्किट हो चुकी हैं, ठीक है। और ये जो वायर हैं इनमें हमारे मेन सप्लाई के वायर भी आ रहे हैं और इस Mcb Box से होकर के जो हमारा बारह मॉड्यूल स्विच बॉक्स है जिसको हमने जो गुमटी का जो फुट एरिया उसके लिए लगाया था उसमें हमारे इस एमसी बॉक्स से वायर जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने दो वायरों पर गांठ लगा दिया। ये हमारे गांठ लगे हुए वायर किस चीज़ के हैं, ये हमारे मेन सप्लाई के हैं। मेन सप्लाई हमारी कहाँ से होकर के आ रही है, सीधा मीटर से होकर के हमारी यहाँ पर मेन सप्लाई आ रही है, ठीक है। तो ये हमारी दो सर्किट हो गई। अब देखिए यहाँ पर एक दो तीन, ठीक है, तीन सर्किट यहाँ पर हमारी हो चुकी हैं और ये हमारे मेन सप्लाई के हैं जिसमें हमने गांठ लगा के रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जो हमारी तीनों सर्किट हैं उनके जो न्यूट्रल न्यूट्रल के वायर हैं उनको सभी को मैं एक करूँगा पहले तो, ठीक है। तो आपको इसी प्रकार से करना है, जितनी भी सर्किट के वायर हैं, न्यूट्रल का हो सकता है, फेज का हो सकता है, तो उनको सभी को आपको अलग करके कुछ इस तरीके से आपको टेप लगाना होता है और थोड़ा सा ड्रेसिंग वगैरह करके आपको अच्छे तरीके से सेट करना होता है ताकि MCB में आसानी से सेटअप हो जाए, ठीक है। तो हमने न्यूट्रल न्यूट्रल को अलग कर दिया है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो सर्किट के जो फेज़ वायर हैं उनको मैं यहाँ पर अलग करूँगा, ठीक है। तो ये हमारे दो सर्किट का फेज़ वायर हो गया, ये हमारा तीसरा सर्किट का फेज़ वायर हो चुका है, ठीक है। तो तीनों सर्किट के जो हमारे फेज़ के वायर हैं उनको सभी को मैं यहाँ पर अलग से लूँगा और यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर टेप में लगा दूंगा। कुछ इस तरीके से आपको टेप लगाना होता है ताकि यहाँ पर अलग से आपको पता लग जाए कि यहाँ पर ये हमारे सर्किट के वायर हैं, क्योंकि एक साथ होते तो पता नहीं लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारा न्यूट्रल न्यूट्रल का हो गया, फेस का हो गया, और ये हमारे तीनों वायर किस चीज़ के हैं जिनको मैं यहाँ पर टेप लगा रहा हूँ, ये हमारे तीनों वायर इन्वर्टर के वायर हैं, कहने का मतलब इन्वर्टर का कनेक्शन का वायर ये हमारा है, ठीक है। तो ये हमारे कुछ इस तरीके से सेटअप हो चुके हैं, न्यूट्रल का अलग कर दिया, फेस का अलग कर दिया और इन्वर्टर का अलग कर दिया है, ठीक है। ये हमारा तिरसठ एम्पियर का यहाँ पर हमने आइसोलेटर लगाया है, तिरसठ एम्पियर का लोड के अकॉर्डिंग लगाया है, मैं आपको लोड आगे बता दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर मैं फर्स्ट प्रोसेस क्या करूँगा, यहाँ पर जो हमारा मेन सप्लाई का वायर है न्यूट्रल फेज का, जो कि सीधा मीटर से होकर के आ रहा है, उसको मैं यहाँ पर पहले सेट करूँगा। आप इसी तरीके से करें तो आपको आसानी से आसानी होगी करने में, ठीक है। तो ये हमारे न्यूट्रल फेज के वायर हैं, तो मैं, मैं इनको क्या करूँगा, जो हमारा आइसोलेटर है उसमें इनपुट करूँगा। तो वो किस तरीके से करता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं। आपको इस तरीके से थोड़ा वायर को थोड़ा एक्स्ट्रा लेना है ताकि को, कोई भी दिक्कत आए, जला जली हो, कहने मतलब जले स्पार्किंग वगैरह हो, तो यहाँ पर वायरों को दोबारा से हम यूज़ में ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से आपको करना है। और आइसोलेटर का जो नीचे वाला हिस्सा है, देखो ऊपर भी लगा सकते हो आप आइसोलेटर के इनपुट वायरों को, और आप चाहो तो इनको नीचे भी लगा सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो हमारा तिरसठ एम्पियर का जो आइसोलेटर है उसके जो नीचे वाला हिस्सा है उसमें मैं इन दोनों वायरों को न्यूट्रल फेज को इनपुट कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर इनपुट कर देते हैं इनको, आपको बाद में दिखाते हूँ, ठीक है। ये देख सकते हैं यहाँ पर इनपुट कर दिया है मैंने अच्छे से। आपको स्क्रू को खोल करके वायरों को डाल करके अच्छे से आपको टाइट कर देना है, ठीक है। तो ये हमारा आइसोलेटर हो गया, इसमें हमने न्यूट्रल फेज के वायरों को इनपुट कर दिया है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सेकंड प्रोसेस में यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जो हमारे सर्किट के जो वायर हैं, न्यूट्रल फेज़ इन्वर्टर का नहीं, फे, फेज़ ही फेज़ का, जो हमारे सर्किट के जो फेज़ फेज़ के वायर हैं, तीन सर्किट है हमारी, तो तीन यहाँ पर आप देख सकते हैं वायर है हमारे, तीन निकल के आ चुके हैं। तो इनको मैं यहाँ पर जो हमारा Mcb है बत्तीस एम्पियर का मैंने यहाँ पर Mcb लिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इन एम सी बी ओ में मैं यहाँ पर तीनों सर्किटों को ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो आप चाहे तो एम सी बॉक्स के अंदर Mcb लगी हुई है उसी हिसाब से सेट कर सकते हो, या फिर आप बाहर निकाल के Mcb को सेट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने चारों एम सी बी ओ को बाहर निकाल लिया है। तो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, तीन एम सी बी लूँगा और तीन एम सी बी ओ में मैं यहाँ पर तीनों सर्किटों को ऐड कर दूंगा। तो आपको स्क्रू को खोल लेना है, Mcb का जो स्क्रू होता है, ठीक है। उसके बाद में आपको वायरों को डालना होता है। ये देख सकते हैं यहाँ पर तीन एम सी बी हैं, इसके अंदर क्या करना है आपको, इन सर्किट के वायरों को अंदर डालना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर मैंने इनको सेट कर दिया है, क्योंकि आपको आगे बताता है स्क्रू से तो आपको थोड़ा टाइम लग जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने तीनों एम सी बी में फेज़ वायर को डाल दिया है, ये हमारा क्लियर हो गया सेक, सेकंड प्रोसेस। और थर्ड प्रोसेस पे मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो हमारे तीनों सर्किटों के जो हमारे न्यूट्रल वायर हैं उनको मैं यहाँ पर अच्छे से जॉइंट मारूंगा कुछ इस तरीके से, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इनको भी मैं एक अलग से Mcb इनपुट कर दूंगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। ये हमारा आउटपुट सप्लाई है न्यूट्रल का, ठीक है। इनपुट तो मैं अभी दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारा आउटपुट सप्लाई कंप्लीट हो चुका है। तो ये हमारा फेज़ का सर्किट कंप्लीट हो गया Mcb के अंदर, और ये हमारा न्यूट्रल का भी हो चुका है। अब आते हैं हमारे तीन वायर और, तो ये किस चीज़ के हैं, ये हमारे inverter के वायर हैं। तो आप इनको चाहो तो Mcb में भी सेट कर सकते हो, वो किस तरीके से आप कर सकते हो, जो हमारा inverter लगेगा वहाँ से आपको सीधा वायर लेके आना है Mcb Box तक, उसके बाद में Mcb में से होकर के सभी रूम की सर्किट के लिए आपको वायर बांटना होता है, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसमें टेप वगैरह लगा करके इसको यहीं पर सेट कर दूंगा। केवल यहाँ पर मैंने सर्किट के लिए न्यूट्रल दिया है और बाकी मैंने एक inverter का दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमारी तीन एम सी बी हैं, इनको मैंने यहाँ पर लूप कर दिया है कुछ इस तरीके से, यहाँ पर आप देख सकते हैं। आपको भी इसी तरीके से लूप कर सकते हो और बाकी कोई दिक्कत नहीं आएगी। इस तरीके से लूप करते हैं हमेशा। और आप अगर एक सावर पत्ती और आती है उसको भी आप लगा सकते हो, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सभी एम सी बी ओ को एम सी बॉक्स के अंदर सेट करूँगा, ठीक है। ये हमारा न्यूट्रल का Mcb है, तो यहाँ पर मैंने इसमें न्यूट्रल का वायर भी जोड़ दिया है। और जो हमने तीन Mcb अंदर सेट कर दिए उनमें मैंने जो हमारा फेज़ का वायर है वो भी मैंने जोड़ दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर न्यूट्रल का निकल के आ चुका है, फेज़ का भी निकल के आ चुका है। तो मैं इनको आउटपुट सप्लाई भी दूंगा, वो किस तरीके से दूंगा वो मैं आपको यहाँ पर आगे बता रहा हूँ वीडियो के हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको वायरों को सेट कर देना है। उसके बाद में आपको ये जो हमारा inverter का वायर है इसको भी आपको सेट कर देना। देखो inverter के वायर के लिए आप Mcb लगा सकते हो क्योंकि सेफ्टी रहता है उस वजह से, क्योंकि inverter में भी थोड़ा फ्यूज़ वगैरह का सिस्टम रहता है, Mcb भी रहता है काफ़ी inverter में, तो उस हिसाब से आप सेट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये हमारे अब ये हमारे जो वायर हैं ये हमारे आउटपुट वायर हैं जिनको मैं छील रहा हूँ, ठीक है। तो ये हमारा एक न्यूट्रल का है और एक फेज़ का है, ठीक है। तो फेज़ वाले को फेज़ में सेट करेंगे, ठीक है। बाकी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप उल्टा सीधा कर सकते हो, लेकिन जो हमारी वायर वायरिंग रहेगी वो आपको उसी हिसाब से करनी होती है, ठीक है। लेकिन जो हमारे दो वायर हैं इनपुट सप्लाई के, उनको तो मुझे, मुझे पता नहीं है कौन सा न्यूट्रल है कौन सा फेज़ है, उनको तो मैंने डायरेक्ट लगा दिया है, तो इनको भी आप डायरेक्ट लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने न्यूट्रल फेज़ के वायरों को आउटपुट सप्लाई दे दिया है आइसोलेटर में से, तो आपको सभी स्क्रू को चेक कर लेना है एक बार, ठीक से आपको टाइट कर देना है, ठीक है। तो ये हमारा सेटअप हो चुका है, कहने मतलब यहाँ पर Mcb Box का कंप्लीट वायरिंग हमने कर दिया है। ये हमारा अर्थिंग का वायर है, इसको आप कभी कहीं कहीं भी Mcb Box के अंदर आप इनको ऐड कर सकते हो, कहने का मतलब इसको अर्थिंग देना पड़ेगा अर्थिंग के वायर को, ठीक है। तो यहाँ पर इसको ऑन करेंगे और सभी MCB को ऑन करेंगे तो हमारा लाइट यहाँ पर प्रॉपर वर्क करेगा, ठीक है। तो ये हमारा सेटअप हो चुका है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसका ढक्कन वगैरह लगा करके इसको सेट कर देंगे। बाकी आपको चलता हूँ, जो हमारा स्विच बोर्ड है वहाँ पर आपको किस तरीके से मैंने इसका कनेक्शन किया है, कहने मतलब किस तरीके से मैंने स्विच बोर्ड पर वायरिंग को अटैच किया है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो हमारा न्यूट्रल का वायर है उसको न्यूट्रल में ऐड करना है, और जो हमारा फेज़ का वायर है उसको आपको फेज़ में ऐड करना है, और न्यू inverter का जो वायर है उसको आपको inverter में ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने जो वाइट कलर का वायर था ये हमारा inverter का था, इसको मैंने यहाँ पर जो हमारा फेज़ का सर्किट है उसमें सेट कर दिया है। कहने मतलब जो इस नीचे की तरफ जो जा रहा है सफ़ेद कलर का वो हमारा inverter का है, और जो ऊपर से जो हमारा वायर आ रहा है नीले कलर का वो हमारा inverter का है। कहने मतलब सफ़ेद कलर का और नीले कलर का, ये दोनों हमारे inverter के वायर हैं। देख सकते हैं आप नीचे भी लगा हुआ है, ठीक है। बाकी जो हमारे पॉइंटों के वायर हैं उनको सभी को मैंने स्विच बोर्ड में सेट कर दिया है, और एक सॉकेट को भी मैंने इसमें लगाया था, इंडिकेटर भी मैंने इसमें लगा दिया है, और लाइट को जो हमारी लाइट है उसको मैंने उससे मैंने इंडिकेटर को कर दिया है। और ये जो हमारा वायर है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये हमारा फेस का वायर है, इसको मैंने डायरेक्ट इसमें फेस का कनेक्शन दे दिया है, ठीक है। बाकी एक जो पीले कलर का वायर था वो अभी स्विच बोर्ड में बाकी है, ठीक है। तो इनको हम सभी स्विचों को ऑन करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें मैंने लाइट भी छोड़ दिया है, कहने मतलब सप्लाई दे दिया है। तो यहाँ पर हमारी सभी लाइट प्रॉपर जल चुकी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी लाइट सेट कर रही है, सभी को ऑफ करते जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी लाइट हमारी ऑफ हो रही हैं, और कुछ इस तरीके से हमारा ये जो स्विच बोर्ड है ये प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है। ये जो हमारा इंडिकेटर है ये भी जल रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो आपको कुछ इस तरीके से कनेक्शन करना होता है। बाकी ये जो हमारा पॉइंट था पीले कलर का, इसको मैंने अभी नहीं लगाया क्योंकि ग्राहक ने मना कर दिया है, क्योंकि ये जो स्टेप लाइट का जो सिस्टम था वो थोड़ा गलत कर दिया था दूसरे मिस्त्री ने, तो इसको मैं दोबारा से करूँगा अगर जो ग्राहक बताएगा तो, तो मैं आपको वो भी वीडियो बना के बताऊँगा, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से हमारा ये स्विच बोर्ड कंप्लीट हो गया। इसको हम क्या करेंगे, इसको लगा देंगे, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो सभी सर्किट ही हमारी वर्क कर रही है ठीक तरीके से। मैं आपको बता देता हूँ, ये हमारा रूम का सर्किट है, कहने मतलब जो हमारा सर्किट है लेफ्ट साइड वाला वो भी प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। सभी स्विचों को ऑन करता हूँ यहाँ पर फैन के को छोड़ करके, तो यहाँ पर कंसील लाइट वगैरह हमारी सभी ठीक तरीके से वर्क कर रही है। ये एक कंसील लाइट नहीं जल रही है, इस स्विच को ऑफ करते हैं ऑन करते हैं दोबारा तो ये हमारी जल जाती है। कहने मतलब ये स्विच हमारा थोड़ा सा डिस्टर्ब कर रहा है, इसको मैं चेंज कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। बाकी हमारा सभी कमरों में लाइट आ रहा है।
तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और समझ में भी आया होगा। वीडियो समझ में आया है तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को ऑल पर सेलेक्ट करें ताकि इसी प्रकार की इलेक्ट्रिकल वीडियो का नोटिफिकेशन आपके लिए तुरंत पहुंच जाए। तो thank you so much guys, thanks for watching this video. बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।